नमस्कार दोस्तो परकृती ने मानुव को कई परकार की जड़ी बूटियां दी हैं इन में से कुछ जड़ी बूटियों का प्रयोग हमरोजाना अपनी रसोई में करते हैं एक ऐसी ही सुगंधित जड़ी बूटी है सौफ जिसका प्रयोग मसाले के रूप में किया जाता है सौफ की तासीर ठंडी होती है सौफ को आयरुवेद में कफ नाशक बुद्धी वर्धक पाचनवा आँखों के जोती बढ़ाने वाली बताया गया है युनानी चिकिस्सा में भी बताया गया है कि सौफ का अर्क कफ और बात को खत्म करता है मूल रूप से सौफ की खेती भूमद्य साग्रेक शेत्रों में अधिक होती है सौफ के फाइदे मुह की दुरगंद को करे दूर सौफ का सेवन करने से मुह की दुरगंद से शुटकारा मिलता है भोजन करने के बाद कुछ दाने सौफ के चबाने से मुह की दुरगंद दूर होती है सौफ में मजूद रुगानू रोधक गुन दुरगंत को पैदा करनेवाले रुगानू को खत्म करते हैं और बढ़ने से रोकते हैं वजन कम करने में करे मदद सौफ का सेवन करने से मोटापा कम करने में मदद मिलती है क्योंकि इसमें वसा नाशक गुन पाये जाते हैं सौफ खाने से भूख कम लगती है और हम कम मात्रा में खाना खाते हैं सौफ के दानों को भून कर इसका चूर्ण बना कर अधा अधा चमच दिन में दो बार गरम पानी के साथ खाने से वजन कम करने में मदद मिलती है आंखों के लिए हैं फाइदे मंद एक अध्यन में पाया गया है कि आंखों के समस्याओं में सौफ का प्रयोग लापतायक है सौफ आँखों के दबाव को कम करती है और मोट्या बिंद जैसे रोग से बचाव करती है साथी शुगर के रोग में आँखों की नजर समंदी समस्याओं में सौफ के सेवन से लाब होता है इसके लिए सौफ वाली चाय या सौफ को पानी में उबालकर इसका सेवन किया जा सकता है आँखों के जोती बढ़ाने के लिए आधा चमच सौफ का चूर्ण और आधा चमच मिश्री का चूर्ण मिलाकर रात के समय सोने से पहले दूद के साथ लेना लाबदाएक रहता है आँखे आने जा आँखे दुखने पर करें सौफ का प्रयोग आँखे आने जा आँखे दुखने पर सौफ का काढ़ा पीने से फाइदा होता है इसी पानी से आँखों को बंद करके धोने से भी आराम मिलता है सौफ के पानी से आँखों के जलन वा सूजन में फाइदा होता है और आँखे जल्दी ठीक होती है हड़ियों को करे मजबूत सौफ के सेवन से हड़ियां मजबूत बनती है क्योंकि सौफ में कैलशियम पाया जाता है सौफ में कैलशियम के अलावा मैंगनीशियम, फासफोरस वा विटामिन्स पाय जाते हैं जो हड़ियों को मजबूती परदान करते हैं दिमाग के लिए हैं फाइदे मंद सौंफ का सेवन करने से दिमाग यानि मस्तेशक की कारेशीलता बढ़ती है इसके सेवन से दिमाग को आकसिजन सही मातरा में पहुंचती है सौंफ का सेवन अफसाद यानि डिप्रेशन से भी उभारता है इसके सेवन से यादाश्ट भी बढ़ती है महिलाओं के लिए है लाबदाइक महिलाओं की मासिक धर्म सम्बंदी समस्याओं में सौफ का सेवन लाबदाइक रहता है मासिक धर्म के दर्द को कम करने में सौफ मदद करती है साती सौंफ में मां का दूद बढ़ाने वाले गुन भी पाए जाते हैं इसलिए स्तनपन करवाने वाली महिलाओं को इसका सेवन करना चाहिए हाट अटैक का खत्रा करे कम सौंफ दिल के लिए भी लाव्टाइक है इसके सेवन से हार्ट अटेक यानि दिल के दौरे का खत्रा कम हो जाता है इसमें मौजूद पोटेशिम हाई बलड प्रेशर को नियंतरित करता है इसमें पाया जाने वाला फाइबर कॉलिस्ट्रोल को कम कर नियंतरित करने में मदद करता है एसिडिटी वा गैस से दे राहत सौफ के सेवन से गैस वा एसिडिटी से राहत मिलती है साथी खाना जल्दी या सही ढंक से ना पचने के कारनक पेट में भारिपन गैस वा गबरहाट इत्याती समस्याओं में सौफ का सेवन लाबदाइक रहता है ज्यादा नींद आने पर सॉफ का सेवन है लाबदाइक ज्यादा नींद आने पर सॉफ का सेवन करने से फायदा होता है ये आलस को दूर करती है इस समस्या के समाधान के लिए 10 ग्राम सौफ को आधा लेटर पानी में तब तक उबाले जब तक पानी एक चोथाई ना रह जाए इस पानी में नमक मिलाकर लगा तार चार दिन तक सुभा शाम पीने से ज्यादा नींद आने की समस्या में लाफ मिलता है कहा जाता है कि बुखार में पसीना आने से लाफ मिलता है सौफ का सेवन करने से पसीना आता है इसलिए किसी भी रोग में पसीना लाने के लिए इस प्राकरितिक औशथी का सेवन करना चाहिए सौफ को मुतर वर्धक कहा जाता है इसके सेवन से शरीर में मौजूद हानी कारक वा जहरीले तत्व मूतर के द्वारा बाहर निकल जाते हैं मूतर रुक रुक कर आने वा जलन होने एक पर भी सौफ का सेवन लाब दाएक रहता है खांसी जुकाम में दे राहत सौफ को कफ नाशक कहा जाता है इसका सेवन करने से सर्दी खांसी वा जुकाम में राहत मिलती है इन समस्याओं में सौफ वाली चाय का दिन में दो तीन बार सेवन करने से फाइदा होता है सौफ का काढ़ा बना कर पीने से भी लाब होता है तौचा के लिए है फाइदे मंद तौचा में निखार लाने के लिए सौफ फाइदे मंद है खासकर गर्मियों के मौसम में होने वाली फुंसियों से सौफ का सेवन करने में आराम मिलता है क्योंकि सौफ की तासीर ठंडी होती है इसके लिए चार चमच सॉफवा चार चमच मिश्री के पौडर को पानी में घोल कर रोजाना पीने से फुंसिया जल्द ठीक होती है सॉफ के सेवन से खून साफ होता है कब्स को करे दूर कब्स से रहात पाने के लिए सॉफ का सेवन करना लाब दायक रहता है सौंफ का काड़ा बना कर पीने से कबस दूर होती है कबस से रहत पाने के लिए रात को सोने से पहले एक चमच सौंफ का चूरन गर्म पानी के साथ खाने से लाभ होता है सो दोस्तो यह थी सौंफ के फाइदों से जुड़ी जानकारी हर दिन नए और बहतरिन वीडियो देखने के लिए चैनल डी फाइव हिंदी को जुरूर सब्सक्राइब करें और इसी तरह के बहतरिन आर्टिकल्स पढ़ने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिये गए लिंक को क्लिक करें जुड़े रहे चैनल D5 हिंदी के साथ